Hello everyone and welcome back to my channel. तो आज की हमारी रेसिपी है super tasty and amazing street style tawa paneer burger की। अगर आपको बर्गर्स पसंद है तो आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। ये रेगुलर बर्गर से डिफरेंट है और बहुत ही tasty बनता है। और इसके लिए टिक्की विक्की बनाने का कोई झंझट नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तवा पनीर बर्गर बनाने के लिए सबसे पहले हम तवे पे डालेंगे दो बड़े चम्मच बटर और बटर को अच्छे से पिघल जाने देंगे। तो जैसे ही बटर अच्छे से पिघल जाए, हम इसमें डालेंगे दो से तीन लहसुन की कलियाँ बारीक कटा हुआ, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटा हुआ और दोनों को हल्का सा फ्राई करेंगे 30 से 40 सेकेंड के लिए। तो जैसे ही लहसुन और मिर्च हल्का सा फ्राई हो जाए, हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ और इसे फ्राई करेंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हल्का गुलाबी होने तक। तो ये देखिए प्याज हल्का गुलाबी हो चुका है। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटे साइज़ का गाजर बारीक कटा हुआ, एक चौथाई कप शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ। अब इसे भी हम पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। सब्जियों को हल्का सा पकाने के लिए इसमें हम थोड़े से पानी का छींटा लगाएंगे। तो बस ये देखिए थोड़े से पानी का छींटा लगाकर इसे हम फिर से चलाते हुए पकाएंगे। एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि अभी हम इसमें सॉस वगैरह ऐड करेंगे तो उसमें भी नमक होता है। तो ये देखिए मैंने इसे तीन से चार मिनट पका लिया है, पर अभी भी सब्जियों में हल्का सा क्रंचीनेस है, इसे बहुत ज़्यादा मैशी नहीं करना है। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम Paneer इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कटे हुए, और फिर इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच Schezwan chutney, एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे Tomato सॉस और एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे Red chilli sauce, एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे Chaat masala powder, एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे Kasuri methi इस तरह से हल्का सा क्रश करके। और इसके टेस्ट को हल्का सा बैलेंस करने के लिए ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच चीनी। और अब सभी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो ये देखिए Paneer भी अच्छे से सभी मसालों के साथ पक गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप ग्रेट किया हुआ चीज़। तो ये मैंने नॉर्मल Processed Cheese ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें चीज़ स्लाइस भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसे बिना चीज़ के भी बना सकते हैं। तो बस चीज़ डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, चीज़ हल्का सा मेल्ट हो जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे फटाफट से एक कटोरी या प्लेट में निकाल लेंगे। तो बस ये हमारी फटाफट से बर्गर की स्टफिंग रेडी हो चुकी है। बहुत ही tasty स्टफिंग है। अब इसे हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। तो स्टफिंग हल्का सा ठंडा हो जाए तब हम बर्गर को असेंबल करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो burger buns लिए हैं, इसे हम पहले टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह से नाइफ से हम इसे टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। दोनों बंस को इसी तरह से टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। ये देखिए अब हम तैयार किए हुए स्टफिंग को बर्गर बन के नीचे वाले साइड पे इस तरह से बीच में रखेंगे और इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे।
जितना स्टफिंग हमने तैयार किया था उतने स्टफिंग में हमारा दो burger बनकर तैयार होगा। तो दोनों बन पे स्टफिंग लगाने के बाद हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे थोड़ा सा मेयोनीज। तो मैं यहाँ पर एक एक चम्मच दोनों पे मेयोनीज स्प्रेड कर रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। मेयोनीज से burger का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसके ऊपर टमाटर और प्याज के स्लाइसेस लगाएंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से, जो हम नॉर्मल burger में यूज़ करते हैं। आप चाहें तो अपने पसंद के कोई भी सैलेड इस पर लगा सकते हैं। और अब इसके ऊपर एक एक चीज़ का स्लाइस रख देंगे। आप चाहें तो चीज़ स्लाइस के जगह इस पे चीज़ ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। burger के ऊपर वाले हिस्से को इस पे रख देंगे। तो बस ये हमारा burger तैयार है। अब हम चलते हैं इसे हल्का सा टोस्ट करने की तरफ। तो एक तवे पे पहले थोड़ा सा Butter स्प्रेड कर लेंगे। Butter को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद इसके ऊपर तैयार किए हुए burger को हम इस तरह से रख देंगे और इसे दोनों तरफ से हम अच्छे से टोस्ट करेंगे हल्का हल्का सा। तो इस तरह से पलट पलट कर दोनों burger को दोनों तरफ से अच्छे से टोस्ट कर लेंगे हल्का हल्का सा। तो बस हमारे दोनों burger अच्छे से दोनों तरफ से सिक चुके हैं। इसे हम तवे पे से निकाल लेंगे। एकदम झटपट से बहुत ही ज़्यादा tasty street style tawa paneer burger बनकर तैयार हो गया है। आप भी इस Recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। और आज की ये Recipe आप सबको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को Like करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही tasty और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए इस चैनल को Subscribe ज़रूर करें। Thank you for watching.